दोस्तों, आज आप सुनेंगे murder मिस्ट्रीज की क्वीन मानी जाने वाली अगाथा क्रिस्टी का बहुत ही मशहूर उपन्यास the mysterious affair at Styles Hindi में। इसके तीन भाग आप पहले ही सुन चुके हैं और आज के वीडियो में आप सुनेंगे इसका चौथा भाग। अगर आपने पहले वाले तीन भाग नहीं सुने हैं तो उन्हें सुनने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें। तो बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी, मिस्टीरियस अफेयर एट स्टाइल्स का चौथा भाग, अध्याय नौ, डॉक्टर बायरस्टीन। मुझे अभी तक लॉरेंस को पॉयरो का संदेश देने का मौका नहीं मिला था। अब अपने मन में अपने दोस्त के मनमाने व्यवहार के कारण गुस्सा लिए हुए मैं बाहर घूम रहा था और जब मैं बाहर लॉन पर आया तो मैंने देखा कि लॉरेंस यूँ ही कुछ पुरानी गेंदों को एक और भी पुराने गोल बैट से इधर उधर मार रहा था। उसे वो संदेश देने का ये अच्छा मौका था। मैंने उसके पास जाकर कहा, लॉरेंस, मैं तुम्ही को ढूंढ रहा था। मुझे तुम्हें पॉयरो का एक संदेश देना था। उसने मुझसे कहा था कि मैं तुमसे अकेले में बात करूँ। उसने कहलवाया है, कॉफ़ी का फालतू प्याला ढूंढ लो और फिर शांति से रहो। लॉरेंस ने हैरानी से मुझे घूरते हुए कहा, इसका क्या मतलब है? क्या तुम नहीं जानते? बिल्कुल भी नहीं। क्या तुम जानते हो? मैंने ना में सिर हिला दिया। ये कौन से फालतू कॉफ़ी के प्याले की बात हो रही है? अगर मिस्टर पॉयरो को प्यालों के बारे में जानना है तो उनको डॉर्कस या किसी और नौकरानी से पूछना चाहिए। ये उनका काम है, मेरा नहीं। मैं कॉफ़ी के प्यालों के बारे में कुछ नहीं जानता, सिवाय इसके कि हमारे पास कुछ ऐसे प्याले हैं जो कभी इस्तेमाल में नहीं आते और जो बहुत ही सुंदर हैं। ये पुराने वॉरसेस्टर के प्याले हैं। क्या तुम उनके कदरदान हो, हेस्टिंग्स? मैंने ना में सिर हिलाया और पूछा, तो फिर मैं पॉयरो से क्या कहूँ? उनसे कहना कि मैं नहीं जानता वो किस बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, इतना कहकर मैं घर में वापस जाने के लिए मुड़ गया। तभी अचानक उसने मुझे पीछे से टोका, एक मिनट हेस्टिंग्स, वो संदेश के आखिर में तुमने क्या कहा था, एक बार फिर से बताना जरा। फालतू कॉफ़ी का प्याला ढूंढ लो और फिर तुम शांति से रह सकते हो। मैंने अपनी बात को दोहराया। उसने एक पल कुछ सोचा और फिर बोला, पता नहीं, मैं अभी भी नहीं समझ पा रहा हूँ कि इसका क्या मतलब है। काश मैं जानता होता। तभी घर के अंदर से घंटी की आवाज़ सुनाई दी और हम साथ साथ अंदर चले गए। जॉन ने पॉयरो को लंच के लिए रोक लिया था और वो पहले से ही टेबल पर बैठा था। खाने के दौरान हम लोग युद्ध और दूसरे विषयों पर बातें करते रहे। जब चीज़ और बिस्किट बंट गए और डॉर्कस कमरे से चली गई तो पॉयरो अचानक मिसेस कैवेंडिश की तरफ झुका। बुरी यादों को फिर से दोहराने के लिए मुझे माफ़ कीजिएगा मैम, लेकिन मेरे मन में एक छोटा सा विचार है। मैं आपसे एक दो सवाल पूछना चाहूँगा। जी पूछिए। मिस सिंथिया के कमरे से जो दरवाज़ा मिसेस इंगलथॉर्प के कमरे में जाता है, आपने कहा था कि उसकी सिटकनी लगी हुई थी। क्या वो वाकई लगी हुई थी? मैरी कैवेंडिश हैरान नजर आई और उसने कहा, हाँ, वो पक्के रूप से बंद था। मैंने गवाही के वक्त भी यही कहा था। पॉयरो ने अपनी बात को स्पष्ट करते हुए कहा, मेरा मतलब ये है कि आपको यकीन है कि सिटकनी लगी हुई थी, सिर्फ ताला ही नहीं लगा था। ओह, अब मैं समझी कि आपका क्या मतलब है। नहीं, वो मुझे नहीं पता। मैंने कहा था कि सिटकनी लगी थी, मतलब ये था कि वो बंद था और मैं उसे खोल नहीं पाई थी। लेकिन मेरा विश्वास है कि सारे दरवाजे अंदर से बंद थे। लेकिन फिर भी मैम, ये भी तो हो सकता था कि दरवाज़ा कसकर बंद किया गया हो। हाँ, शायद। जब आप मिसेज इंगलथॉर्प के कमरे में गई थीं, तब आपने ये ध्यान नहीं दिया था कि दरवाजे की सिटकनी लगी थी या नहीं। मेरे ख्याल से तो लगी थी, लेकिन आपने देखा नहीं था उसे। जी नहीं, मैंने देखा नहीं था। अचानक लॉरेंस ने बीच में टोका, मैंने देखा था। मैंने ये नोट किया था कि सिटकनी लगी हुई थी। पॉयरो थोड़ा हतोत्साहित नजर आया। ओह, ये भी तय हो गया। मुझे मन ही मन खुशी हुई कि एक बार फिर उसका छोटा विचार बेकार साबित हुआ है। दोपहर के खाने के बाद पॉयरो ने मुझसे उसके साथ घर चलने का अनुरोध किया। थोड़ी रुखाई से मैं राजी हो गया। जब हम पार्क में से निकल रहे थे तो पॉयरो ने कहा, हेस्टिंग्स, तुम मुझसे नाराज़ हो ना? नहीं तो, मैंने कहा। उसके स्वर में जो चिंता छिपी थी उसने मेरे दिल को मोम की तरह से पिघला दिया। मैंने उससे कहा, मैंने लॉरेंस को तुम्हारा संदेश दे दिया है। और उसने क्या कहा? वो पूरी तरह से गड़बड़ा गया था। हाँ, मुझे पूरा यकीन है कि वो तुम्हारे संदेश का कुछ मतलब नहीं समझ पाया था। मुझे लगा था कि ये बात सुनकर पॉयरो निराश होगा, लेकिन मुझे हैरानी हुई जब उसने ये कहा कि उसने यही सोचा था और इस बात से वो काफ़ी खुश था। फिर अचानक उसने सवाल किया, आज खाने के टाइम मिस सिंथिया नहीं थी, ऐसा क्यों? वो फिर से हॉस्पिटल चली गई है, उसने आज से काम शुरू कर दिया है, मैंने कहा। ओह, वो काफ़ी मेहनती लड़की है, सुंदर भी है, उन तस्वीरों जैसी है जो मैंने इटली में देखी थी। मैं उसकी डिस्पेंसरी देखना चाहता हूँ। क्या तुम्हें लगता है कि वो मुझे दिखाएगी? मेरे ख्याल से तो ऐसा करने में उसे खुशी होगी पॉयरो। वो छोटी सी जगह काफ़ी इंटरेस्टिंग है। क्या वो हर रोज़ वहाँ जाती है? हर बुधवार को उसकी छुट्टी होती है और हर शनिवार को वो लंच के वक्त आती है, सिर्फ तभी उसकी छुट्टी होती है। मैं ये बात याद रखूंगा हेस्टिंग्स। आजकल औरतें काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं। मिस सिंथिया होशियार है और उसके पास दिमाग भी है। हाँ, ये तो है पॉयरो, मेरे ख्याल से उसने काफ़ी कठिन परीक्षा पास की हुई है। हाँ, वाकई, आखिर वो इतना बड़ा जिम्मेदारी का काम कर रही है। मेरे ख्याल से वहाँ काफ़ी तेज़ जहर होते होंगे। हाँ, उसने हमें वो दिखाए थे पॉयरो। वो एक छोटी सी अलमारी में ताले में रखे रहते हैं। मेरे ख्याल से उनको हर वक्त काफ़ी सावधान रहना पड़ता होगा। कमरे से निकलते वक्त वो हमेशा चाबी को निकाल लेते हैं। क्या वो अलमारी खिड़की के पास है? नहीं तो कमरे के बिल्कुल दूसरे सिरे पर है। क्यों? कुछ नहीं, बस मैं यूं ही कुछ सोच रहा था। क्या तुम अंदर आओगे हेस्टिंग्स? नहीं, मेरे ख्याल से मुझे लौटना चाहिए पॉयरो। मैं लंबे रास्ते से जंगल में से होता हुआ जाऊंगा।
स्टाइल्स के चारों तरफ वाला जंगल काफ़ी सुंदर था। खुले पार्क में से चलते हुए जाने के बाद अब ठंडी छाया में धीरे धीरे टहलते हुए जाना काफ़ी अच्छा लग रहा था। मैं थोड़ी दूर तक चला और फिर एक भव्य पुराने सफ़ेदे के पेड़ के नीचे बैठ गया। बैठे बैठे मैं अपराध के बारे में ही सोचने लगा। वहाँ का माहौल इतना शांति भरा और सुहावना था कि थोड़ी ही देर में मुझे उबासियाँ आने लगीं और न जाने कब मैं लेट कर नींद की गोद में चला गया। अचानक एक तेज़ आवाज़ से मेरी नींद टूटी। मैंने फ़ौरन महसूस किया कि मैं एक बड़ी ही अजीब सी स्थिति में था। मुझसे करीब बारह फुट की दूरी पर जॉन और मैरी आमने सामने खड़े थे और साफ था कि वो लड़ रहे थे। उतनी ही साफ ये बात थी कि उन्हें मेरे वहाँ होने के बारे में जानकारी नहीं थी। जॉन बड़े ही गुस्से भरे स्वर में कह रहा था, मैं बोल रहा हूँ मैरी, मैं ये नहीं होने दूंगा। उसके बाद मैरी की आवाज़ आई, क्या तुम्हें मेरे कामों की आलोचना करने का अधिकार है जॉन? ये बात गांव में फैल जाएगी मैरी। मेरी माँ शनिवार को ही दफनाई गई है और यहाँ तुम उस आदमी के साथ आवारागर्दी कर रही हो। मैरी ने कंधे उचकाए और बोली, तुम्हें सिर्फ गांव में बातें बनने की चिंता है, मेरी कोई चिंता नहीं है। ये बात नहीं है मैरी, मैं उस आदमी को बहुत सहन कर चुका हूँ। वैसे भी वो पोलिश यहूदी है। यहूदी खून का थोड़ा सा अंश होना बुरा नहीं है। वो एक साधारण अंग्रेज की निर्विकार बेवकूफ़ी को प्रभावित करता है। ये कहते हुए मैरी की आंखों में आग और आवाज़ में बर्फ थी। जॉन के चेहरे पर खून जैसी लाली फैल गई। तो इसका मतलब मैं ये समझूं कि मेरी इच्छा के विरुद्ध तुम डॉक्टर बायरस्टीन से मिलती रहोगी? अगर मेरी मर्जी होगी तो मैं ऐसा ज़रूर करूंगी। यानी तुम मेरा विरोध करोगी? नहीं, लेकिन मैं अपने कामों के लिए तुम्हारी आलोचना के अधिकार को अस्वीकार करती हूँ। क्या तुम्हारे कोई ऐसे दोस्त नहीं हैं जो मुझे नापसंद हों? मैं तो तुम्हें उनसे मिलने के लिए मना नहीं करती। जॉन एक कदम पीछे हट गया और उसके चेहरे का रंग धीरे धीरे बुझ गया। तुम्हारा मतलब क्या है मैरी? तुम अच्छी तरह जानते हो मेरा क्या मतलब है। मैं किससे दोस्ती रखूं और किससे नहीं, तुम्हें मुझे ये आदेश देने का कोई हक नहीं है। कोई हक नहीं है? क्या वाकई मेरा कोई हक नहीं है मैरी? एक पल के लिए मुझे लगा कि मैरी थोड़ा हिचकिचाई। उसके चेहरे के भाव थोड़े नरम पड़े। फिर अचानक वो तेजी से मुड़ गई और बोली, हाँ, कोई हक नहीं है। फिर वो चलने लगी और जॉन उछलकर उसके पीछे हो गया। उसने उसे बाहों से पकड़ लिया। मैरी, क्या तुम डॉक्टर बायरस्टीन से प्यार करती हो? मैरी एक पल के लिए झिझकी और उसके चेहरे पर अचानक एक अजीब सा भाव दौड़ गया, जैसे मिस्र देश की कोई रहस्यमय मूर्ति चुपके से मुस्कुरा दी हो। उसने अपनी बाँह छुड़ाई और पलट कर बोली, शायद।
और फिर पत्थर बने जॉन को वहीं खड़ा छोड़कर वो तेज़ी से जंगल के रास्ते पर निकल गई। मैंने इस तरह का नाटक किया जैसे मैं अभी अभी वहाँ आया हूँ और सूखी डंडियों पर पैर रखते हुए मैं आगे बढ़ा। जॉन ने मुड़कर मेरी तरफ़ देखा और वो यही समझा कि मैं तभी तभी वहाँ आया था। उसने कहा, हेलो हेस्टिंग्स, क्या मिस्टर पॉयरो को उनके घर छोड़ आए? तुम्हारा ये दोस्त भी बड़ा ही अजीब आदमी है। क्या वाकई वो उतना काबिल है भी जितना तुम उसे बताते हो? वो अपने ज़माने का सबसे बढ़िया जासूस माना जाता था, जॉन। ओह, तब तो ज़रूर उसमें कोई बात होगी, लेकिन ये दुनिया कितनी सड़ी हुई है। एक तो पहले ही ये मामला इतना भयानक है, ऊपर से स्कॉटलैंड यार्ड के आदमी घर में ऐसे आ जा रहे हैं जैसे घर के मालिक हों। कुछ पता नहीं चलता कब कहाँ सिर पर आकर सवार हो जाएँगे। देश के हर अखबार में हमारे घर के बारे में सुर्खियों में छप रहा है। आज सुबह ही घर के बाहर लोगों की भीड़ खड़ी हुई अंदर की तरफ़ घूर रही थी। ऐसा लगता है हमारा घर घर नहीं, सरकारी म्यूजियम बन गया है, जिसे कोई भी आकर फ्री में देख सकता है। मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा, अरे हमेशा ऐसा नहीं रहेगा, परेशान मत हो। जॉन ने अपनी आवाज़ थोड़ी धीमी की और बोला, अच्छा हेस्टिंग्स, क्या तुमने कभी सोचा है कि किसने हत्या की? ये सोचना मेरे लिए एक बुरे सपने की तरह है। कभी कभी मैं ये सोचने से खुद को रोक नहीं पाता कि ये ज़रूर एक एक्सीडेंट रहा होगा, क्योंकि भला ऐसा कौन कर सकता था। इंगलथॉर्प तो इससे बाहर हो ही गया है और उसके अलावा तो और कोई है ही नहीं। मेरा मतलब हम में से किसी एक के अलावा। उसकी ये बात सुनकर अचानक मेरे मन में एक नया विचार आया। मैं तेज़ी से सोचने लगा। पॉयरो के रहस्यमय कारनामे, उसके सारे संकेत, वो सब सही बैठ रहे थे। मैं कितना बेवकूफ़ था जो मैंने पहले इस तरफ़ नहीं सोचा। मैंने जॉन से कहा, अरे नहीं जॉन, हम में से एक नहीं है। ऐसा कैसे हो सकता है भला? वो तो मैं जानता हूँ हेस्टिंग्स, लेकिन फिर और कौन होगा भला? क्या तुम अंदाज़ा नहीं लगा सकते? नहीं तो जरा डॉक्टर बायरस्टीन के बारे में सोचकर देखो। मैं धीरे से फुसफुसाया, क्या कह रहे हो हेस्टिंग्स? ये असंभव है। मेरी माँ की मौत में उसकी भला क्या रुचि हो सकती है? वो तो मुझे नहीं पता जॉन, लेकिन मैं तुम्हें बता दूँ, पॉयरो को ऐसा ही लगता है। मिस्टर पॉयरो को ऐसा लगता है? तुम्हें कैसे पता? मैंने उसे बताया कि उस घातक रात को डॉक्टर बायरस्टीन स्टाइल्स आया था। ये बात सुनकर पॉयरो उत्तेजित हो गया था और उसने दो बार कहा था, इससे सब कुछ बदल जाता है। और तुम तो जानते ही हो कि इंगलथॉर्प ने कहा था कि उसने कॉफ़ी हॉल में रख दी थी और तभी डॉक्टर बायरस्टीन वहां आया था। क्या ये संभव नहीं है कि जब इंगलथॉर्प हॉल में से उसे लेकर आया तब वहां से निकलते वक्त उसने कॉफ़ी में कुछ डाल दिया हो? अरे लेकिन वो बहुत जोखिम का काम था, जॉन ने कहा। हाँ था, लेकिन असंभव तो नहीं था, किया तो जा सकता था। लेकिन उसे ये बात कैसे पता चल सकती थी कि वो कॉफ़ी माँ के लिए थी? हाँ तुम ठीक कह रहे हो जॉन, वो काम शायद ऐसे नहीं किया गया होगा। सुनो, और फिर मैंने उसे कोको के नमूने के बारे में बताया जिसे पॉयरो जांच के लिए ले गया था। जॉन ने वैसे ही टोका जैसे मैंने टोका था। लेकिन डॉक्टर बायरस्टीन तो उसकी जांच पहले ही करवा चुके थे। हाँ, यही तो बात है जॉन, अभी तक मैं भी इसे समझ नहीं पाया था। बायरस्टीन ने जांच करवाई, यही तो कारण है। अगर बायरस्टीन हत्यारा है तो उसके लिए उस सैंपल को साधारण कोको से बदलकर जांच के लिए भेजना और भी आसान था, और उसमें स्ट्रिक्नीन ना मिलना तो तय था। पॉयरो के अलावा और कोई भी बायरस्टीन पर सपने में भी शक नहीं करता और ना ही दूसरा सैंपल भेजने की सोचता। हाँ, लेकिन स्ट्रिक्नीन के कड़वे स्वाद को कोको से छिपाया नहीं जा सकता है हेस्टिंग्स। इसके बारे में तुम क्या कहोगे? इस बारे में हमारे पास सिर्फ उसी की बात है, जबकि इसमें कुछ दूसरी संभावनाएं भी हो सकती हैं। ये तो हम जानते ही हैं कि वो दुनिया का बहुत बड़ा जहरों का स्पेशलिस्ट है। हो सकता है उसने स्ट्रिक्नीन को स्वाद रहित बनाने का कोई तरीका निकाल लिया हो, या फिर ये भी हो सकता है कि वो स्ट्रिक्नीन हो ही नहीं, बल्कि कोई और दूसरी तरह की चीज़ हो जिससे स्ट्रिक्नीन जैसे ही लक्षण पैदा हो जाते हों। जॉन ने कुछ सोचते हुए कहा, हाँ ये तो हो सकता था, लेकिन उसे कोको कैसे मिली होगी? कोको तो नीचे थी ही नहीं, नीचे तो कॉफ़ी थी। मुझे बेमन से स्वीकार करना पड़ा कि हाँ, कोको नीचे नहीं थी। और फिर अचानक एक भयंकर संभावना मेरे मन में कौंधी। मैं ये उम्मीद और प्रार्थना करता रहा कि जॉन को वो ना सूझे। मेरे मन में जो भयानक विचार आया था वो ये था कि वो डॉक्टर बायरस्टीन का कोई सहायक हो सकता था, लेकिन ऐसा होना ज़रूरी तो नहीं था। मैरी कैवेंडिश जैसी सुंदर औरत निश्चित रूप से हत्यारी नहीं हो सकती थी। फिर अचानक मुझे अपने आने वाले दिन चाय के वक्त की उसकी पहली बातचीत और उसकी आंखों की वो चमक याद आई जब उसने कहा था कि जहर एक औरत का हथियार होता है। उस विनाशकारी मंगल की शाम को वो कितनी परेशान सी दिख रही थी। क्या मिसेस इंगलथॉर्प को उसके और डॉक्टर बायरस्टीन के बीच की कोई बात पता चल गई थी और वो उसके पति को सब कुछ बताने की कहकर उसे धमका रही थी? क्या उसी बदनामी को रोकने के लिए ये अपराध किया गया होगा? फिर मुझे पॉयरो और एवलिन हॉवर्ड के बीच की वो रहस्यपूर्ण बातचीत याद आई। क्या वो दोनों इसी बारे में बात कर रहे थे? क्या यही वो भयानक संभावना थी जिस पर एवलिन यकीन नहीं करना चाहती थी? हाँ, ज़रूर ऐसा ही था। ये सब कुछ आपस में फिट हो रहा था। कोई ताज्जुब नहीं कि मिस हॉवर्ड बात को दबाने के लिए कह रही थी। अब मैं उसके अधूरे वाक्य का अर्थ समझ पा रहा था। उसने कहा था, एमिली खुद भी ये नहीं चाहती, और वाकई मिसेस इंगलथॉर्प भी ऐसा नहीं चाहती होती कि कैवेंडिशों के नाम पर इतना भयानक कलंक लगे। अचानक जॉन ने कहा, एक और बात है हेस्टिंग्स, कुछ ऐसा जो मुझे तुम्हारी बात की सच्चाई पर संदेह में डालता है।
और वो बात ये है कि डॉक्टर बायरस्टीन ने पोस्टमार्टम करवाने पर जोर दिया था। अगर वाकई हत्या उन्होंने की होती तो वो ऐसा कभी नहीं कहते। डॉक्टर विल्किंस उसे दिल की बीमारी मानकर संतुष्ट हो जाते। मैं इतनी जल्दी हार मानने वाला नहीं था। मैंने कहा, हाँ, लेकिन हम सारी बात थोड़ी जानते हैं। हो सकता है डॉक्टर को लगा हो कि इससे आगे चलकर उसके लिए सेफ्टी हो जाएगी। बाद में कोई ये बात उठा सकता था। फिर गृह मंत्रालय लाश को निकलवाने का आदेश देता, तब सारी बात सामने आ जाती और उसकी पोजीशन ज़्यादा खराब हो जाती। जॉन ने स्वीकार किया, हाँ, ये तो संभव है, लेकिन फिर भी अगर मैं ये जान पाता कि इसके पीछे उसका क्या उद्देश्य हो सकता था तो मुझे थोड़ी तसल्ली हो जाती। मैं कांप उठा। मैंने उससे कहा, देखो जॉन, मैं पूरी तरह से गलत हो सकता हूँ और ये भी याद रखना कि मैं ये सारी बातें तुम्हें गुप्त रूप से बता रहा हूँ। हम लोग चलते चलते ये सब बातें कर रहे थे और अब हम छोटे से फाटक से बगीचे में पहुँच गए थे। पास से ही आवाज़ें आ रही थीं। गूलर के पेड़ के नीचे चाय की टेबल तैयार थी, जैसे उस दिन लगी थी जब मैं यहाँ आया था। सिंथिया हॉस्पिटल से लौट आई थी। मैंने अपनी कुर्सी उसके पास लगा ली और उसे बताया कि पॉयरो उसकी डिस्पेंसरी देखने जाना चाहता था। हाँ हाँ ज़रूर, मुझे उनका आना बहुत अच्छा लगेगा। बेहतर होगा कि वो एक दिन चाय के लिए वहाँ आए। मैं उनके साथ समय तय कर लूँगी। वो इतने अच्छे इंसान हैं और इतने मज़ेदार भी। एक दिन उन्होंने मुझसे टाई में से ब्रोच निकालने और दोबारा लगाने को कहा, क्योंकि उन्होंने बताया कि वो टेढ़ा लगा हुआ था। उसे इन सब चीज़ों की सनक है सिंथिया, मैंने हंसते हुए कहा। एक दो पल के लिए हम चुप हो गए। फिर सिंथिया ने मैरी कैवेंडिश की तरफ देखते हुए आवाज़ नीची करके मुझसे कहा, मिस्टर हेस्टिंग्स, चाय के बाद मुझे आपसे कुछ बात करनी है। इस बीच जॉन घर के अंदर चला गया था और अब वो लौट आया था। उसके चेहरे पर एक गुस्से का तनाव था। इन जासूसों की ऐसी की तैसी, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि वो ढूंढ क्या रहे हैं। घर के हर कमरे में जा चुके हैं, चीजें अंदर से बाहर उलट पलट किए जा रहे हैं। ये बहुत ही बुरी बात है। मेरे ख्याल से उन्होंने हम सबके बाहर होने का नाजायज़ फ़ायदा उठाया है। अगली बार जब जैप मुझे मिलेगा तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। मिस हॉवर्ड गुर्राई, ये पॉल प्राइस की भीड़ है। लॉरेंस को लग रहा था कि उनको बस दिखावा करना था कि वे कुछ काम कर रहे हैं। मैरी कैवेंडिश ने कुछ नहीं कहा। चाय के बाद मैंने सिंथिया को सैर के लिए चलने को कहा और हम साथ साथ जंगल की तरफ टहलने के लिए चले गए। काफ़ी दूर जाकर मैंने कहा, तुम क्या बात करना चाहती थी सिंथिया? एक लंबी सांस के साथ सिंथिया घास पर लेट गई।
उसने अपना हैट उतारकर साइड में रख दिया। शाखाओं के बीच से झनकार धूप ने उसके सुनहरी बालों को जैसे सोने के रंग में बदल दिया था। वो बहुत ही प्यारी और मासूम लग रही थी। मेरी कल्पना से भी कहीं ज़्यादा खूबसूरत। उसने धीमे स्वर में कहा, मिस्टर हेस्टिंग्स, आप हमेशा से इतने दयालु रहे हैं और इतना कुछ जानते हैं। मैं असल में आपकी सलाह चाहती हूँ। असल में एमिली आंटी हमेशा मुझसे कहती थीं कि वो मेरे लिए कुछ इंतज़ाम करेंगी, लेकिन मेरे ख्याल से वो भूल गईं या उन्होंने सोचा ही नहीं कि वो मरने वाली थीं। जो भी हो, मेरे लिए कोई इंतज़ाम नहीं है और मैं नहीं जानती कि अब ऐसे में मुझे क्या करना चाहिए। आपको क्या लगता है, क्या मुझे यहाँ से फ़ौरन चले जाना चाहिए? अरे बिल्कुल नहीं, मुझे यकीन है कि वे लोग तुमसे अलग नहीं होना चाहेंगे। सिंथिया थोड़ा हिचकिचाई और फिर बोली, मिसेस कैवेंडिश तो यही चाहेंगी, वो मुझसे नफरत करती हैं। तुमसे नफरत करती हैं? जी हाँ, ये तो मैं नहीं जानती कि क्यों, लेकिन वो मुझे बर्दाश्त नहीं कर पाती और ना ही वो। अरे यहाँ तुम गलत हो, मैं जानता हूँ जॉन तुम्हें बहुत पसंद करता है। नहीं नहीं, मेरा मतलब लॉरेंस से था मिस्टर हेस्टिंग्स। मुझे भी इस बात की परवाह नहीं है कि वो मुझसे नफरत करता है या नहीं, लेकिन फिर भी अगर कोई भी प्यार न करता हो तो हालात काफ़ी बुरे हो जाते हैं। अरे ऐसा नहीं है सिंथिया, ये लोग तुम्हें प्यार करते हैं, तुम्हें ज़रूर कोई गलतफहमी हुई है। देखो, जॉन है और मिस हॉवर्ड हैं। हाँ, मेरे ख्याल से जॉन तो मुझे पसंद करता है और एबी भी स्वभाव से तो रूखी है, लेकिन वो एक मक्खी तक को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। लेकिन लॉरेंस का बस चले तो वो मुझसे कभी बात भी ना करे और मैरी कैवेंडिश तो मेरे प्रति शिष्टाचार भी नहीं रख पाती। वो चाहती है कि एवी यहीं रहे और उससे विनती भी कर रही थी, लेकिन वो मुझे नहीं चाहती। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। और अचानक वो बेचारी बच्ची रोने लगी। पता नहीं मुझे क्या हुआ, शायद उसकी सुंदरता के कारण या फिर उसके अकेलेपन के प्रति करुणा के कारण। मेरे मन में अजीब सी भावनाएँ आईं। मैं आगे झुका, मैंने उसके छोटे हाथ को पकड़ा और बड़े ही बेतुके ढंग से बोला, सिंथिया, तुम मुझसे शादी कर लो। वो फौरन उठकर बैठ गई। उसने अपना हाथ अलग खींचा और थोड़ी कड़वाहट से बोली, बेवकूफ़ मत बनो। मुझे थोड़ा गुस्सा आया। मैं बेवकूफ़ी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तुम्हें अपनी पत्नी होने का सम्मान देने की बात कर रहा हूँ। वो अचानक जोर से खिलखिलाकर हंस पड़ी। तुम बड़े ही मजाकिया दोस्त हो हेस्टिंग्स, तुम्हारा ये कहना बहुत प्यारा है, लेकिन तुम जानते हो कि तुम वाकई ऐसा नहीं चाहते हो। तुम सिर्फ मुझे खुश करने के लिए, तुम सिर्फ मुझे खुश करने के लिए और हमारी दोस्ती का फ़र्ज निभाने के लिए ऐसा कह रहे हो, है ना? नहीं, मैं वाकई ऐसा चाहता हूँ।
मेरे पास, तुम्हारे पास क्या है उसकी परवाह मत करो हेस्टिंग्स। तुम वाकई ऐसा नहीं चाहते और ना ही मैं चाहती हूँ, मैंने बड़ी ही रुखाई से कहा। तो ठीक है, अगर तुम नहीं चाहती तो फिर बात तय हो गई, लेकिन मुझे इसमें हंसने जैसी तो कोई बात नहीं दिखाई दी। अगर कोई किसी के सामने विवाह का प्रस्ताव रखे तो उसमें हंसने की कोई बात नहीं होती है। सिंथिया को एक बार फिर से हँसी का जैसे दौरा सा पड़ गया। बड़ी मुश्किल से खुद को काबू करके वो बोली, हाँ हाँ नहीं होती, हंसने की कोई बात नहीं होती। अगली बार हो सकता है कोई तुम्हें स्वीकार भी कर ले, लेकिन जो भी हो, तुमने मुझे बहुत खुश कर दिया। अलविदा। और फिर वो बड़ी ही तेज़ी से पेड़ों के बीच में गायब हो गई। इस भेंट के बारे में सोचते हुए अचानक मुझे लगा कि गाँव तक जाकर बायरस्टीन से मिल आना चाहिए। किसी आदमी को उसके ऊपर नज़र भी रखना ज़रूरी है। और अपने इसी ख्याल के अनुसार मैं उस छोटे से घर तक गया जिसकी खिड़की में अपार्टमेंट्स का कार्ड लगा हुआ था। मैं जानता था कि वो वहीं रहता था। मैंने दरवाज़ा खटखटाया और एक बूढ़ी औरत ने दरवाज़ा खोला। गुड आफ्टरनून, क्या डॉक्टर बायरस्टीन घर पे हैं? उस औरत ने मुझे बहुत ही गंदी निगाहों से घूरा और फिर बोली, क्या तुमने सुना नहीं है? क्या नहीं सुना? उसके बारे में? उसके बारे में क्या? उसे ले गए हैं। ले गए? क्या वो मर गया? नहीं, उसे पुलिस ले गई है। पुलिस? तुम्हारा मतलब वो उसे गिरफ्तार करके ले गए हैं? हाँ, वही। और लेकिन मैं उसकी बात सुनने के लिए वहाँ रुका नहीं, बल्कि पॉयरो को ढूँढने के लिए तेजी से गाँव की तरफ दौड़ पड़ा। अध्याय दस। पॉयरो के अंदर ना मिलने से मुझे बड़ी ही खीज हुई। जिस बूढ़े belgian आदमी ने मेरे खटखटाने पर दरवाज़ा खोला था, उसी ने मुझे ये खबर दी कि उसके ख्याल से पॉयरो लंदन चला गया था। मैं हैरान रह गया। पॉयरो लंदन में क्या कर रहा होगा? क्या उसने अचानक ये फैसला ले लिया, या फिर कुछ घंटे पहले जब वो मुझसे अलग हुआ था तब तक वो ये फैसला ले चुका था? मैंने चिढ़ के साथ स्टाइल्स की तरफ कदम बढ़ा दिए। पॉयरो के चले जाने की वजह से मैं समझ नहीं पा रहा था कि क्या करूँ। क्या उसने गिरफ्तारी का अंदाज़ा लगा लिया था? कहीं ऐसा तो नहीं कि इसी कारण यह हुआ? लेकिन इस बीच मुझे क्या करना चाहिए? क्या स्टाइल्स के लोगों के सामने मैं ये बात बताऊँ कि नहीं? ये तो तय था कि डॉक्टर की गिरफ्तारी की खबर हमेशा के लिए उन लोगों से छिपाई नहीं जा सकती थी। कल सुबह के हर अखबार में वो खबर होगी। फिर भी मैं उनको ये बताने में सकुचा रहा था। काश अगर पॉयरो यहाँ होता तो मैं उससे सलाह ले लेता। पता नहीं उसे भी क्या सूझी जो बिना कुछ बताए अचानक लंदन चला गया। कुछ देर सोचने के बाद मैंने फैसला किया कि मैं गुप्त रूप से सिर्फ जॉन को ये बात बता दूँगा और इसे उसी के ऊपर छोड़ दूँगा कि वो इस बारे में सबको बताना चाहेगा या नहीं।
जब मैंने उसे यह खबर दी तो उसने हैरानी से सीटी बजाई। तो इसका मतलब तुम्हारी बात सही थी हेस्टिंग्स। उस वक्त तो मुझे उस पर यकीन ही नहीं हुआ था। खैर, जो भी हो, मेरे ख्याल से अभी हमें किसी को कुछ नहीं बताना चाहिए। उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। जैसा कि तुमने कहा, जल्दी ही सबको खुद ही पता चल जाएगा। लेकिन अगले दिन सुबह जल्दी नीचे जाकर जब मैंने बेचैनी से अखबार खोला तो मैं हैरान रह गया। गिरफ्तारी के बारे में उसमें कहीं भी एक भी शब्द नहीं था। ये बात मेरी समझ के बाहर थी, लेकिन मुझे लगा कि शायद किसी कारण से जैप इसे अखबारों में नहीं आने देना चाहता होगा। इससे मुझे थोड़ी चिंता हुई, क्योंकि इस बात का ये मतलब था कि शायद अभी और गिरफ्तारियाँ होने वाली थीं। मैंने नाश्ते के बाद गाँव जाने का फैसला किया ताकि देख सकूँ कि पॉयरो लौटा या नहीं। लेकिन मेरे निकलने से पहले ही मुझे उसका चिरपरिचित चेहरा एक खिड़की में नजर आया और साथ ही आई उसकी आवाज़, हेलो मेरे दोस्त। पॉयरो, मैं आज तक कभी किसी को देखकर इतना खुश नहीं हुआ जितना आज तुमको यहाँ देखकर हो रहा हूँ। सुनो, मैंने जॉन के अलावा किसी को कुछ नहीं बताया। ठीक किया ना? मैं नहीं जानता मेरे दोस्त कि तुम किस बारे में बातें कर रहे हो, पॉयरो ने कहा। अरे वही डॉक्टर बायरस्टीन की गिरफ्तारी के बारे में। तो बायरस्टीन गिरफ्तार हो गया? क्या तुम्हें नहीं पता पॉयरो? बिल्कुल भी नहीं, लेकिन फिर भी मुझे इस बात पर हैरानी नहीं है। आखिर हम तट से सिर्फ चार मील दूर ही तो हैं। तट से चार मील दूर? उससे इस बात का क्या संबंध है? ये तो पूरी तरह से साफ है हेस्टिंग्स। मेरे लिए नहीं है पॉयरो। इसमें कोई शक नहीं कि मैं बहुत ही मंदबुद्धि आदमी हूँ और मैं ये समझ नहीं पा रहा हूँ कि तट के पास होने से मिसेज इंगलथॉर्प के कत्ल का क्या संबंध है। पॉयरो ने बड़ी ही शांति से मुस्कुराते हुए कहा, हाँ ज़रूर कोई संबंध नहीं है, लेकिन हम तो डॉक्टर बायरस्टीन की गिरफ्तारी की बात कर रहे थे ना। अरे तो उसे मिसेज इंगलथॉर्प के कत्ल के लिए ही तो पकड़ा गया होगा ना। पॉयरो के चेहरे पर दुनिया भर की हैरानी नजर आई। क्या कहा तुमने? डॉक्टर को मिसेज इंगलथॉर्प की हत्या के लिए पकड़ा गया है? हाँ। असंभव, ये जरा ज्यादा ही अच्छा तमाशा हो जाएगा। तुम्हें ये किसने कहा दोस्त? कहा तो किसी ने नहीं, लेकिन उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। हाँ हाँ, वो तो संभव था, लेकिन जासूसी के लिए हेस्टिंग्स, मिसेज इंगलथॉर्प को जहर देने के लिए नहीं। लेकिन मुझे तो लगता था कि तुम भी उसे ही कातिल मानते हो पॉयरो। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि वो कातिल नहीं बल्कि एक जासूस है? पॉयरो ने सिर हिलाया और बोला, क्या तुम्हें कभी इस बात का शक नहीं हुआ? नहीं तो मेरे दिमाग में तो ये बात कभी आई ही नहीं। तुम्हें ये अजीब नहीं लगा हेस्टिंग्स कि लंदन का एक प्रसिद्ध डॉक्टर अपने आप को ऐसे छोटे से गाँव में यूँ दफन किए हुए है और पूरी रात तैयार होकर घूमता रहता है?
नहीं, मैंने तो कभी ऐसा नहीं सोचा। वो अपनी पैदाइश से ज़रूर जर्मन है, लेकिन इतने लंबे समय से इस देश में काम कर रहा है कि सब लोग उसे अंग्रेज़ ही समझते हैं। पंद्रह साल पहले ही वो यहाँ की नागरिकता भी ले चुका है। वो बहुत ही चतुर इंसान है। हाँ, यहूदी ज़रूर है, लेकिन बहुत ही चतुर। तब तो बड़ा ही बदमाश है वो, मैंने कहा। अरे बिल्कुल नहीं, वो एक देशभक्त है। ज़रा सोचो, उसे कितना कुछ खोना पड़ेगा। मैं तो खुद उस आदमी का प्रशंसक हूँ। लेकिन ये मत भूलो पॉयरो कि वो वही आदमी है जिसके साथ मैरी कैवेंडिश पूरी दुनिया में घूमती फिरती थी। हाँ, तो मेरे ख्याल से उसे वो काफ़ी काम की लगी होगी, इसीलिए वो उसे अपने साथ रखता था। जब तक अफवाहें इन दोनों के नाम साथ जोड़ने में बिजी रहीं, तब तक डॉक्टर की दूसरी बातें बिना नज़र में आए आराम से चलती रहीं। तो तुम्हें लगता है कि वो वास्तव में उसकी फ़िक्र नहीं करता था? ये तो मैं निश्चित रूप से नहीं कह सकता हेस्टिंग्स, लेकिन क्या मैं तुम्हें अपनी निजी राय बताऊँ? और वो ये है कि मिसेस कैवेंडिश डॉक्टर बायरस्टीन के बारे में ज़रा भी चिंता ना कभी करती थी और ना करती हैं। मैं अपनी खुशी को छिपा नहीं पाया। क्या तुम वाकई ऐसा सोचते हो? सोचता नहीं, मुझे पूरा यकीन है। और मैं तुम्हें यह भी बताऊँगा कि मेरे इस यकीन की क्या वजह है। और वो वजह ये है कि वो किसी और की परवाह करती है। ओह, मेरे मन में एक सुखद सी गर्माहट फैल गई। जहाँ तक औरतों का सवाल है, मैं अहंकारी इंसान नहीं हूँ, लेकिन मुझे वो कुछ संकेत याद आए जो उस वक्त शायद मुझे हल्के लगे थे, लेकिन निश्चित रूप से वो कोई इशारा ज़रूर करते थे। मेरे इन सुखद विचारों में मिस हॉवर्ड के आने से बाधा पड़ गई। उन्होंने कमरे में चारों तरफ़ नज़र डाली, जिससे भरोसा हो जाए कि कोई और वहाँ मौजूद नहीं है। फिर उन्होंने जल्दी से एक पुराने भूरे से कागज़ को निकाला और उसे पॉयरो को थमा दिया। फिर धीमे से बुदबुदाई, ये अलमारी के ऊपर था। और फिर वो जल्दी से कमरे से बाहर निकल गई। पॉयरो ने उत्सुकता से कागज़ को खोला और एक संतोषपूर्ण आवाज़ निकाली। फिर उसने उसे मेज़ पर फैलाया और मुझसे कहा, इधर आओ हेस्टिंग्स, अब मुझे ये बताओ कि ये अक्षर कौन सा है, जे या एल? ये एक मध्यम आकार का कागज़ था। उस पर थोड़ी धूल पड़ी थी, जैसे कुछ समय से एक ही जगह पड़ा रहा हो, लेकिन उसका लेबल पॉयरो का ध्यान खींच रहा था। बिल्कुल ऊपर मैसर्स पार्कसन की छपी हुई स्टैंप थी, जो जाने माने नाटकीय पोशाकें बेचने वाले थे, और उसके ऊपर जो पता लिखा था उसके पहले अक्षर को समझने में थोड़ी दुविधा थी। बाकी इस प्रकार था, Cavendish Esquire, Styles Court, Styles Saint Mary, Essex. उसे एक दो मिनट देखने के बाद मैंने कहा, ये टी या एल हो सकता है, लेकिन निश्चित रूप से जे तो नहीं है। मैं भी तुम्हारी ही तरह सोच रहा हूँ हेस्टिंग्स, हम ये मानकर चलेंगे कि ये एल है। इतना कहकर पॉयरो ने कागज़ को तह करके अपनी जेब में रख लिया। लेकिन ये आया कहाँ से है और क्या ये महत्वपूर्ण है? कुछ हद तक तो है। ये मेरे एक अंदाज को पुष्ट करता है।
इसके होने के बारे में तय हो जाने के बाद मैंने मिस हॉवर्ड से उसे ढूँढने को कहा था और जैसा कि तुम देख रहे हो, वो इस काम में सफल हुई। अलमारी के ऊपर से उनका क्या मतलब था पॉयरो? उनका मतलब था कि वो उन्हें अलमारी के ऊपर मिला था। लेकिन एक भूरे कागज़ को रखने के लिए ये काफ़ी अजीब जगह नहीं है। बिल्कुल नहीं। अलमारी के ऊपर की जगह भूरे कागज़ों और गत्ते के डिब्बों को रखने की बढ़िया जगह है। मैं खुद वहीं रखता हूँ। अगर उनको करीने से रखा जाए तो आँखों को कुछ नहीं चुभता। क्या तुमने इस अपराध के बारे में कुछ तय कर लिया है पॉयरो? हाँ, ये कह सकते हो कि मुझे इस बात का पूरा भरोसा है कि ये काम कैसे किया गया होगा, लेकिन दुर्भाग्य से मेरे पास अभी तक कोई सबूत नहीं है। बोलते बोलते अचानक उसे पता नहीं क्या हुआ, उसने मेरी बाह को पकड़ा और घुमाकर नीचे हॉल में ले गया। उत्तेजना के कारण वो फ्रेंच भाषा में ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था, मिस डॉर्कस, एक मिनट, जल्दी सुनो। शोर से घबराकर डॉर्कस रसोई के साथ वाले कमरे से जल्दी से बाहर निकल कर आई। मेरी अच्छी डॉर्कस, मेरे दिमाग में एक विचार है, एक छोटा सा विचार। अगर वो ठीक साबित हुआ तो ये एक बढ़िया संयोग होगा। मुझे ये बताओ डॉर्कस कि सोमवार को, मंगल को नहीं बल्कि सोमवार को, ट्रेजेडी से पहले वाले दिन, क्या मिसेस इंगलथॉर्प की घंटी खराब हो गई थी? डॉर्कस के चेहरे पर दुनिया भर की हैरानी के भाव उभर आए। हाँ सर, खराब थी, लेकिन मुझे नहीं पता कि आपको उसके बारे में कैसे पता चला। शायद किसी चूहे ने तार काट दिया था। मंगलवार की सुबह आदमी आया और उसे ठीक कर गया। खुशी की एक लंबी आवाज़ निकालते हुए पॉयरो वापस सुबह वाले कमरे में ले गया। अगर ये पता चल जाए हेस्टिंग्स कि दिशा ठीक है तो कितनी तसल्ली मिलती है। अब मैं बिल्कुल फ्रेश हो गया हूँ। अब मैं दौड़ूँगा, कूदूँगा। और वो सच में ही दौड़ने और कूदने लगा। लंबी खिड़की के बाहर वाले लॉन पर पागलों की तरह उछल कूद करने लगा। तभी मुझे अपने पीछे से एक आवाज़ सुनाई दी, ये तुम्हारा अजीब दोस्त क्या कर रहा है और ये सब क्यों हो रहा है? मैंने मुड़कर देखा तो मैरी कैवेंडिश बिल्कुल मेरे पीछे खड़ी थी। सच कहूँ तो मुझे भी नहीं पता मैरी। उसने डॉर्कस से घंटी के बारे में पूछा था और उसका जवाब सुनकर वो इतना खुश हो गया है कि देखो कैसे उछल कूद कर रहा है। मैरी हंस पड़ी। ये तो बहुत ही मज़े की बात है। अरे वो फाटक से बाहर जा रहा है, आज लौटेगा कि नहीं? मुझे कुछ नहीं पता मैरी। मैंने ये अंदाज़ा लगाना बंद कर दिया है कि वो आगे क्या करने वाला है। फिर हम एक दो मिनट इधर उधर की बातें करते रहे। मुझे लगा कि ये एक अच्छा मौका था जब मैं उससे सिंथिया के बारे में बात कर सकता था। मैंने अपनी बात शुरू की, लेकिन मैं आगे बढ़ता उससे पहले ही उसने मुझे रोक दिया। इस बात में मुझे कोई शक नहीं है मिस्टर हेस्टिंग्स कि आप बहुत अच्छे वकील हैं, लेकिन मैं आपको पहले ही बता दूँ कि सिंथिया को मेरी तरफ से किसी तरह की निष्ठुरता का सामना नहीं करना पड़ेगा। उसने एक दो बातें और कहीं और उनके कारण मेरे मन से सिंथिया के प्रति परेशानी की भावना खत्म हो गई। अचानक वो बोली, मिस्टर हेस्टिंग्स, क्या आपको लगता है कि मेरा पति और मैं साथ में खुश हैं? मैं अचकचा गया और मैंने धीरे से कहा कि इस बारे में कुछ भी सोचना मेरा काम नहीं है। तुम्हारा काम है या नहीं ये मैं नहीं जानती, लेकिन मैं तुम्हें बता रही हूँ कि हम खुश नहीं हैं। तुम मेरे बारे में कुछ नहीं जानते हो ना? मैं कहाँ से आई हूँ, जॉन से शादी करने से पहले मैं कौन थी। मैं तुम्हें सारी बात बताती हूँ। मैं तुम्हें वो पादरी बनाती हूँ जिसके सामने अपने सारे गुनाह कबूल किए जाते हैं। और ऐसा मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि तुम काफ़ी दयालु हो। मुझे इस बात पर पूरा यकीन है। उसकी ये बात सुनकर मुझे जितना खुश होना चाहिए था उतना मैं हो नहीं पा रहा था। मुझे याद आया कि सिंथिया ने भी अपना भरोसा जताने की शुरुआत कुछ इसी तरह से की थी और इसके अलावा एक पापमोचक पादरी को बुजुर्ग होना चाहिए, एक युवक की ऐसी भूमिका कतई नहीं होनी चाहिए। और इन सारी बातों का सीधा सीधा सा मतलब ये निकलता था कि उसके प्रति मेरे मन में जो भावनाएं पनप रही थीं, उसके मन में मेरे प्रति ऐसी कोई भावनाएं दूर दूर तक नहीं थीं। मेरे मन में चल रही उथल पुथल से अनजान वो अपनी बात कहती गई। मेरे पिता अंग्रेज़ थे, लेकिन मेरी माँ रूसी थी। मेरी माँ बहुत ही सुंदर थी, ऐसा मेरा मानना है। मैं ये बात जानती नहीं क्योंकि मैंने उनको कभी देखा नहीं था। जब मैं छोटी बच्ची ही थी तभी उनकी मौत हो गई थी। मेरे ख्याल से उनकी मौत के साथ कोई ट्रेजेडी जुड़ी हुई थी। उन्होंने गलती से नींद की ज़्यादा गोलियां खा ली थीं। जो भी हो, इससे मेरे पिता का दिल टूट गया था और कुछ ही समय बाद वो सलाहकारी की नौकरी में चले गए। जहाँ वो जाते थे मैं उनके साथ जाती थी। जब तक मैं तेईस साल की हुई तब तक मैं करीब करीब पूरी दुनिया घूम चुकी थी। मेरी ज़िंदगी काफ़ी अच्छी चल रही थी और मैं उससे खुश थी। फिर एक दिन मेरे पिता की भी मौत हो गई। वो मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ गए थे। मुझे यॉर्कशायर में किन्हीं बूढ़ी आंटियों के पास जाकर रहना पड़ा। जब मैं तुम्हें ये बताऊंगी कि मेरी तरह से पली बढ़ी लड़की के लिए वो जीवन कितना भयानक था, तो शायद तुम मेरी तकलीफ़ को समझ सकोगे। वो संकुचितपन, वो भयंकर नीरस रूटीन मुझे पागल किए दे रहा था। और फिर एक दिन मैं जॉन कैवेंडिश से मिली। तुम कल्पना कर सकते हो कि मेरी आंटियों की नज़र में ये कितना अच्छा रिश्ता था, लेकिन ईमानदारी से कहूँ तो मैं इस कारण से उसके साथ नहीं आई थी। मेरे लिए वो बस उस असह्य नीरस जीवन से निकलने का एक रास्ता भर था। मुझे गलत मत समझना, मैं उसके साथ काफ़ी ईमानदार रही थी। मैंने उसे सच्चाई बता दी थी, ये कि मुझे वो काफ़ी अच्छा लगा था और मुझे उम्मीद थी कि मैं उसे और ज़्यादा पसंद करने लगूंगी, लेकिन मैं उसके साथ प्यार नहीं कर रही थी। फ़िलहाल मैं उस स्थिति में नहीं थी। उसने कहा कि वो उतने में संतुष्ट था और इसीलिए हमने शादी कर ली।
मुझे पूरा यकीन है कि पहले वो मेरी परवाह करता था, लेकिन शायद हम एक दूसरे के लिए सही नहीं थे। धीरे धीरे हम दूर होने लगे। वो मुझसे तंग रहने लगा। हालाँकि ये बात मेरे लिए सुखद नहीं है, लेकिन सच्चाई यही है। वैसे अब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अब हम अलग होने वाले हैं। अलग होने वाले हैं? इससे तुम्हारा क्या मतलब है, मैरी? मेरा मतलब ये है कि अब मैं स्टाइल्स में नहीं रहूँगी। मतलब तुम और जॉन अब यहाँ नहीं रहोगे। हो सकता है जॉन यहाँ रहे, लेकिन मैं नहीं रहूँगी। यानी तुम उसे छोड़ दोगी? हाँ, लेकिन क्यों? क्योंकि शायद मैं आज़ाद होना चाहती हूँ। तुम जानते नहीं हो, तुम समझ भी नहीं सकते कि ये जगह मेरे लिए एक कैद खाने जैसी रही है। मैं समझता हूँ मैरी, लेकिन तुम जल्दबाजी में कोई कदम मत उठाना प्लीज़। जल्दबाजी? तुम्हें लगता है कि इतने साल बाद मैं जल्दबाजी कर रही हूँ? फिर अचानक मैंने एक ऐसी बात कह दी जो शायद मुझे नहीं कहनी चाहिए थी। क्या तुम जानती हो मैरी कि डॉक्टर बायरस्टीन गिरफ्तार हो गया है? मेरी ये बात सुनते ही फौरन उसके चेहरे के सारे भाव अचानक गायब हो गए। मैंने धीमी आवाज़ में फिर से कहा, आज सुबह जॉन ने मुझे ये खबर बताई। तुम्हें इस बारे में क्या लगता है? किस बारे में? गिरफ्तारी के बारे में? उसके लिए मुझे क्या सोचना है? जाहिर है कि वो एक जर्मन जासूस है। माली ने जॉन को ये बात बताई थी। उसका चेहरा और आवाज़ पूरी तरह से तटस्थ और भावशून्य थे। वो एक दो कदम पीछे हटी, फिर उसने एक फूलदान को छुआ और बोली, ओह, ये तो मर से गए हैं। मुझे फिर से नए फूल लगाने होंगे। मैं चलती हूँ। और इतना कहकर वो कमरे से बाहर निकल गई। अब ये साफ था कि वो बायरस्टीन की कतई परवाह नहीं करती थी। कोई भी औरत इतनी ठंडी उदासीनता से इस भूमिका का नाटक नहीं कर सकती। अगले दिन सुबह पॉयरो नहीं आया और ना ही स्कॉटलैंड यार्ड के आदमी दिखाई दिए। लेकिन लंच के टाइम एक नया सबूत या सबूत की कमी सामने आई। मौत से पहले मिसेस इंगलथॉर्प द्वारा लिखी गई चौथी चिट्ठी की हमारी तलाश बेकार रही थी। सारी कोशिशें बेकार होने पर हमने इस बात को इस उम्मीद में छोड़ दिया था कि शायद एक दिन वो खुद सामने आ जाए, और वही हुआ। दूसरी डाक से फ्रांसीसी संगीत प्रकाशकों की फर्म की तरफ से आए एक पत्र में मिसेस इंगलथॉर्प के चेक की प्राप्ति की सूचना थी। उसमें ये अफसोस जताया गया था कि वो रूसी लोकगीतों की एक खास सीरीज को ढूंढ नहीं पाए थे और इस तरह उस घातक शाम को लिखे गए मिसेस इंगलथॉर्प के पत्र के माध्यम से रहस्य का हल मिलने की कोई आखिरी उम्मीद भी हमें छोड़नी पड़ी। चाय से थोड़ा पहले मैं घूमता हुआ पॉयरो को इस बारे में बताने के लिए गया, लेकिन मुझे पता चला कि वो फिर से बाहर गया हुआ था। मुझे बड़ा गुस्सा आया। क्या वो फिर से लंदन गया है?
अरे नहीं सर, वो ट्रेन से टैडमिंस्टर गए हैं। उन्हें एक लड़की की डिस्पेंसरी देखनी थी। मेरे मुँह से निकला, कितना बेवकूफ़ गधा है ये पॉयरो। मैंने उसे बताया था कि वो बुधवार के दिन ही वहाँ होती है। खैर, उसे कहना कि कल सुबह हमसे मिल ले। लेकिन अगले दिन भी उसका कोई अता पता नहीं था। वो वाकई काफ़ी लापरवाही से काम कर रहा था। लंच के बाद लॉरेंस मुझे एक तरफ ले गया और उसने मुझसे पूछा कि क्या मैं पॉयरो से मिलने जाऊंगा। मुझे नहीं लगता कि मैं वहां जाऊंगा, लेकिन अगर कोई खास बात हो तो जा भी सकता हूँ। मैंने कहा, कोई ज़्यादा खास बात तो नहीं है हेस्टिंग्स, लेकिन अगर तुम जा रहे हो तो क्या उन्हें ये बात बता दोगे? मेरे ख्याल से मुझे वो फालतू कॉफ़ी का प्याला मिल गया है। मैं पॉयरो के उस रहस्यमय संदेश को करीब करीब भूल ही चुका था, लेकिन अब मेरी उत्सुकता फिर से ताज़ी हो गई थी। लॉरेंस ने आगे कुछ नहीं कहा तो मैंने सोचा मैं ही थोड़ा झुक जाता हूँ और एक बार फिर से पॉयरो को ढूंढने के लिए उसके घर जाता हूँ। इस बार मुस्कान के साथ मेरा स्वागत हुआ। पॉयरो अंदर ही मौजूद था। मैं सीढ़ी चढ़कर ऊपर गया तो वो मेज़ के पास बैठा था। उसने अपने हाथों में अपने सिर को पकड़ रखा था। क्या बात है पॉयरो, क्या तुम बीमार हो? अरे नहीं, बीमार नहीं हूँ, लेकिन एक बड़ा ही महत्वपूर्ण मसला है और वो है एक औरत की खुशी। वक्त आ चुका है और मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि क्या करूँ। असल में ये बहुत बड़ा दांव है जो मैं खेल रहा हूँ हेस्टिंग्स, और ये दांव सिर्फ हरक्यूल पॉयरो ही खेलने की कोशिश कर सकता है और कोई नहीं। जब उसकी बात खत्म हो गई तो मैंने उसे लॉरेंस का संदेश दिया। वो खुशी से चिल्लाया, आहा, तो उसे फालतू कॉफ़ी का प्याला मिल गया। चलो अच्छा हुआ। तुम्हारा ये लॉरेंस देखने में जैसा लगता है उससे ज़्यादा अकलमंद है। मैंने उसकी इस बात का कोई जवाब नहीं दिया और बड़े ही नर्म स्वर में उसे सिंथिया के छुट्टी वाले दिनों की मेरी बताई हुई बात भूल जाने के लिए उसे डांटा। हाँ सच है हेस्टिंग्स, मेरा ये जो सिर है ना, ये एक छलने की तरह है। लेकिन फिर भी वो दूसरी लड़की बड़ी ही दयालु थी। वो मेरी निराशा के लिए बड़ा अफसोस कर रही थी और उसने मुझे सब कुछ बहुत अच्छी तरह से दिखाया। चलो कोई बात नहीं, जो हुआ सो हुआ। अब तुम किसी और दिन सिंथिया के साथ चाय के लिए ज़रूर जाना। फिर मैंने उसे पत्र के बारे में बताया। वो बोला, मुझे इसका अफसोस है, मुझे उस पत्र से हमेशा से उम्मीद थी, लेकिन ऐसा तो नहीं होना था। ये पूरा मामला अंदर से ही सुलझाना पड़ेगा। अच्छा दोस्त, क्या तुम उंगलियों के निशान पहचान सकते हो? नहीं, ये काम मैं नहीं जानता, मैंने कहा। उसने अपनी छोटी सी दराज का ताला खोला, उसमें से कुछ तस्वीरें निकाली और उनको मेज़ पर रख दिया। ये देखो, मैंने इनके ऊपर एक, दो और तीन नंबर डाल दिए हैं। क्या तुम इनके बारे में मुझे कुछ बता सकते हो? मैंने उन निशानों को गौर से देखा। अच्छा, इनको एनलार्ज किया गया है, मैंने कहा। नंबर एक तो एक आदमी के अंगूठे और पहली उंगली के निशान हैं। नंबर दो किसी औरत के होने चाहिए, वो काफ़ी छोटे और हर तरह से अलग हैं। और नंबर तीन, ये काफ़ी गड़बड़ निशान हैं, लेकिन यहाँ बहुत स्पष्ट नंबर एक के हैं। ये दूसरे निशानों को ढक रहे हैं? पॉयरो ने पूछा। हाँ, तुम बिना गलती के उनको पहचान सकते हो? अरे हाँ, ये तो एक से ही हैं। पॉयरो ने गर्दन हिलाई और धीरे से मुझसे तस्वीरें लेकर उनको फिर से ताले में बंद कर दिया। हमेशा की तरह तुम आज भी कुछ बताने वाले नहीं हो, है ना पॉयरो? मैंने कहा। ऐसा नहीं है मेरे दोस्त, मैं तुम्हें बता रहा हूँ। नंबर एक जो हैं वो मिस्टर लॉरेंस की उंगलियों के निशान हैं। नंबर दो मिस सिंथिया के। वो ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, मैंने सिर्फ तुलना के लिए उठाए थे। नंबर तीन जो हैं वो थोड़ा ज़्यादा उलझे हुए हैं। जैसा कि तुम देख ही रहे हो, इनको काफ़ी बड़ा किया हुआ है। तुमने ध्यान दिया होगा कि पूरी तस्वीर के ऊपर से एक धुंधला धब्बा सा जा रहा है। मैं तुम्हें उस खास यंत्र, पाउडर छिड़कने वगैरह के बारे में नहीं बताऊंगा जिनका मैंने इस्तेमाल किया था। पुलिस के लिए ये प्रक्रिया काफ़ी जानी पहचानी है और इसके द्वारा बहुत थोड़े समय में किसी भी चीज़ पर से उंगलियों के निशानों की तस्वीर उतारी जा सकती है। तो तुमने उंगलियों के निशान तो देख लिए मेरे दोस्त, अब तुम्हें ये बताना बाकी है कि ये किन खास चीज़ों पर से उठाए गए हैं। हाँ हाँ, जल्दी बताओ पॉयरो, मैं वाकई बहुत उत्सुक हूँ जानने के लिए, मैंने कहा। ये देखो हेस्टिंग्स, ये है तस्वीर नंबर तीन। इसमें टेडमिंस्टर में जो रेड क्रॉस हॉस्पिटल की डिस्पेंसरी में जहर वाली अलमारी के सबसे ऊपर के खाने में रखी एक छोटी बोतल की सतह को बड़ा किया हुआ है। हे भगवान, लेकिन लॉरेंस कैवेंडिश की उंगलियों के निशान वहां क्या कर रहे थे? जिस दिन हम वहां गए थे उस दिन तो वो जहर वाली अलमारी के पास भी नहीं गया था। मैंने उत्तेजित स्वर में कहा। वो वहां गया था हेस्टिंग्स। अरे असंभव है पॉयरो, हम पूरा वक्त एक साथ थे। नहीं, एक पल ऐसा भी था जब तुम सब साथ नहीं थे, वरना मिस्टर लॉरेंस को बालकनी पर तुम्हारे पास आने के लिए बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैंने अपनी गलती मान ली। हाँ, वो मैं भूल गया था, लेकिन वो सिर्फ एक पल की बात थी पॉयरो। उतनी देर काफ़ी थी। जो आदमी कभी डॉक्टरी पढ़ने वाला था उसकी स्वाभाविक रुचि और उत्सुकता को शांत करने के लिए उतनी देर काफ़ी थी। उस छोटी बोतल में क्या था पॉयरो? पॉयरो अब खिड़की से बाहर देखते हुए गुनगुना रहा था। उसने कहा, वो स्ट्रिकनीन का हाइड्रोक्लोराइड था। गोलियों के लिए वे लोग कभी कभी उसकी थोड़ी सी मात्रा का उपयोग करते हैं। ये एक ऑथराइज्ड मिक्सचर होता है, लिक्विड स्ट्रिकनिन हाइड्रोक्लोराइड, जो ज़्यादातर दवाइयों में इस्तेमाल होता है, और इसीलिए उंगलियों के निशान तब से बिना बिगड़े अब तक मौजूद थे। और तुम ये तस्वीरें कैसे ले पाए? मैंने अपना हैट बालकनी से नीचे गिरा दिया।
उस वक्त आने वालों को नीचे जाने की अनुमति नहीं थी। मेरे बहुत बार माफ़ी मांगने के बावजूद मिस सिंथिया की सहयोगी को नीचे जाकर मेरा हैट वापस लाना पड़ा। तो मतलब तुम पहले से ही जानते थे कि वहाँ तुम्हें यह मिलने वाला था? अरे बिल्कुल नहीं हेस्टिंग्स, तुम्हारी कहानी से मुझे सिर्फ इतना महसूस हुआ कि मिस्टर लॉरेंस के लिए जहर की अलमारी तक जाना संभव था। अब इस संभावना को या तो कंफर्म करना था या फिर ख़त्म करना था। ये तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपलब्धि है पॉयरो, मैंने कहा। ये तो मैं नहीं जानता हेस्टिंग्स, लेकिन मुझे एक चीज़ ज़रूर लगी, ज़रूर ये तुमको भी लगी होगी। इस मामले में इतनी बार स्ट्रिकनीन क्यों आ रहा है? हम तीसरी बार उसके सामने खड़े हैं। मिसेस इंगलथॉर्प के टॉनिक में स्ट्रिकनीन था। स्टाइल्स सेंट मैरी के काउंटर पर मेस स्ट्रिकनीन बेचता है। अब और स्ट्रिकनीन है जो एक घर में इस्तेमाल होती है। ये सारी बातें मुझे उलझन में डाल रही हैं और जैसा कि तुम जानते ही हो, मुझे उलझनें पसंद नहीं हैं। इससे पहले कि मैं कुछ जवाब देता, एक दूसरे belgian आदमी ने दरवाज़ा खोला और अपना सिर अंदर घुसाकर बोला, नीचे एक औरत आई है जो मिस्टर हेस्टिंग्स से मिलना चाहती है। एक औरत? मैं उछल पड़ा। पॉयरो भी मेरे पीछे पीछे सीढ़ियों से नीचे आया। सामने मैरी कैवेंडिश खड़ी थी। उसने स्पष्ट किया, मैं गांव में एक बुढ़िया से मिलने गई थी, क्योंकि लॉरेंस ने मुझे बताया कि तुम मिस्टर पॉयरो के साथ हो, तो मैंने सोचा कि तुम्हें भी साथ ले चलूं। पॉयरो बीच में बोल पड़ा, बड़े अफसोस की बात है मैम, मुझे तो लगा था कि आप मुझसे मिलने आकर मुझे इज्जत दे रही हैं। अगर आप कहेंगे तो किसी दिन ज़रूर आऊँगी मिस्टर पॉयरो। हाँ, ये अच्छा रहेगा। और वैसे अगर कभी आपको पापमोचक पादरी की ज़रूरत हो तो याद रखिएगा, फादर पॉयरो हमेशा आपकी सेवा में उपस्थित रहेंगे। वो कुछ मिनट तक पॉयरो को घूरती रही, जैसे उसके शब्दों में कोई गहरा अर्थ पढ़ने की कोशिश कर रही हो। फिर वो सहसा घूम गई। क्या आप भी हमारे साथ नहीं चलेंगे मिस्टर पॉयरो? क्यों नहीं, ज़रूर। फिर हम तीनों स्टाइल्स के लिए निकल गए। पूरे रास्ते में मैरी जल्दी जल्दी और उत्तेजित रूप से बातें करती रही। मुझे लगा जैसे वो किसी कारण से पॉयरो की आंखों की वजह से घबरा रही थी। मौसम बदल रहा था। तीखी तेज हवा सर्दियों जैसी लग रही थी। मैरी को थोड़ी कंपकपी आई। उसने अपने स्पोर्ट्स कोट को खींचकर बटन बंद कर लिए। पेड़ों के बीच से गुजरती हवा एक दुखी सी आवाज़ पैदा कर रही थी, जैसे कोई दैत्य गहरी सांसें ले रहा हो। हम स्टाइल्स के बड़े दरवाजे तक पहुंचे और फौरन हमें महसूस हुआ कि कुछ गड़बड़ हुई थी। डॉर्कस भागती हुई आकर हमसे मिली। वो रो रही थी और अपने हाथ मल रही थी। मैंने देखा बाकी सारे नौकर साथ खड़े थे और उनकी आंखें और कान कुछ देखने और सुनने के लिए बेचैन थे। ओह मैम, ओह मैम, मैं नहीं जानती कि आपको कैसे बताऊं। अरे क्या हुआ क्या है डॉर्कस, फौरन बताओ। वे दुष्ट जासूस, उन्होंने उसे गिरफ्तार कर लिया। मिस्टर कैवेंडिश को गिरफ्तार कर लिया। लॉरेंस को गिरफ्तार कर लिया?
नहीं सर, मिस्टर लॉरेंस को नहीं, मिस्टर जॉन को। इसके साथ ही एक तेज चीख के साथ मैरी मेरे ऊपर गिर गई और जैसे ही मैं उसे पकड़ने के लिए मुड़ा तो मुझे पॉयरो की आंखों में जीत की चमक नजर आई। इससे आगे की कहानी के लिए सुने the mysterious affair at Styles का पांचवां और आखिरी भाग।